साहब, खेत कोरे हम, बोए हम, पटाए भी हम, और फसल वो साला प्रोफेसर शास्त्री का औलाद काट के ले जाए।
क्या भाई साहब का हमसे नाराज हैं कुछ? कोनो शिकायत है? हमसे कोनो गलती हो गई?
और ऐसे घूर घूर के क्या देख रहे हो हमारी तरफ? हैं? चुप नहीं बैठेंगे हम। ऐसी बच्चा की पल्ले बांध दी हमने।
जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, फिर देखना फिजूल है कद आसमान का। किसी शायर की कही ये बातें आज की हमारी शख्सियत पर एकदम सटीक बैठती हैं। इनका नाम है yashpal sharma, एक दमदार अभिनेता, एक शानदार इंसान। नब्बे के दशक में करियर शुरू करने वाले yashpal sharma आज एक्टिंग जगत का जाना पहचाना नाम है, लेकिन ये पहचान इन्हें यूं ही नहीं मिल गई है। इसके पीछे है इनकी कड़ी मेहनत और लगन, जिससे ये दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्री बॉलीवुड में एक बड़ा नाम बने हैं।
मेरा दिल बेचैनी है हम सफर के लिए, मेरा दिल बेचैनी है हम सफर के लिए, सलामी इश्क मेरी जान जरा कबूल कर लो।
kissa TV आज आपको yashpal sharma की कहानी सुनाएगा। Haryana के yashpal sharma को मुंबई में कामयाबी कैसे मिली, इनका फिल्मी सफ़र कैसा रहा, इनसे जुड़ी कई रोचक बातें आज kissa TV अपने दर्शकों संग शेयर करेगा। yashpal sharma Haryana के Hisar जिले के रहने वाले हैं। इनका जन्म 11 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। यशपाल के पिता पीडब्ल्यूडी में फोर्थ ग्रेड कर्मचारी थे और Hisar की कैनाल कॉलोनी में आठ बच्चों वाले अपने भरे पूरे परिवार में रहते थे। परिवार चूंकि बड़ा था और पिता की तनख्वाह इतनी नहीं थी कि सभी बच्चों को बेहतर परवरिश दी जा सके, तो यशपाल और उनके भाई पढ़ाई के साथ-साथ छोटी उम्र से ही काम भी करने लगे थे। हालात इतने ख़राब थे कि यशपाल के बड़े भाइयों ने दसवीं के बाद पढ़ाई छोड़ दी थी। वहीं यशपाल अपनी पढ़ाई का खर्च खुद उठा रहे थे। कभी वो बच्चों को ट्यूशन पढ़ाते तो कभी छोटे-मोटे काम करके पैसा कमाते, कभी चांदी का काम करते तो कभी साइकिल में पंचर भी लगाते। बेहद कठिनाइयों भरे अपने जीवन में यशपाल ने अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए कई तरह के छोटे-मोटे काम किए, पर चूंकि किस्मत ने इनके लिए एक्टिंग जगत में जगह सुनिश्चित की हुई थी, तो कम उम्र से ही और अनजाने में ही सही इन्होंने एक्टर बनने की तैयारी करनी भी शुरू कर दी थी। और ये तैयारी शुरू हुई थी रामलीला से।
अपने आस पड़ोस के बच्चों संग ये अपने मोहल्ले में रामलीला का मंचन किया करते थे। रामलीला के अलावा कृष्ण जन्माष्टमी पर कृष्ण लीला के मंचन में भी ये हिस्सा लिया करते थे। हालांकि एक दौर वो भी था जब इन्हें स्टेज पर चढ़ने में बड़ा डर लगता था, मगर जब एक दफ़ा इन्होंने पूरे स्कूल के सामने हिम्मत करके एक कविता सुनाई और उस कविता के लिए इन्हें प्रथम पुरस्कार भी दिया गया तो इनके अंदर हौसला आया। फिर एक दिन अपनी जान पहचान के किसी शख्स की मदद से इन्होंने पहली दफ़ा अपने शहर Hisar में ही प्रोफेशनल नाटक किया और इस नाटक के बाद yashpal sharma के मन में थिएटर के प्रति प्रेम जागृत हुआ। Hisar में पहला नाटक करने के बाद yashpal sharma के मन में थिएटर के प्रति इतना आकर्षण पैदा हुआ कि ये हर वक्त थिएटर के बारे में ही सोचने लगे। इनके पिता चाहते थे कि ये किसी सरकारी नौकरी में जाएं, लेकिन इन्होंने सरकारी नौकरी करने से साफ इनकार कर दिया। एक दिन इन्होंने जब ये सुना कि दिल्ली में नसीरुद्दीन शाह का कोई नाटक होने वाला है तो ये अपने घर से भागकर दिल्ली आ गए। उसके बाद दिल्ली में इन्होंने एक थिएटर ग्रुप ज्वाइन कर लिया। अब तक yashpal sharma को इस बात का इल्म हो चुका था कि थिएटर में महारत हासिल करनी है तो nsd यानी नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा से थिएटर की ट्रेनिंग लेना ज़रूरी है। इन्होंने तीन दफ़ा nsd में दाखिला लेने की कोशिश की, लेकिन इन्हें कामयाबी नहीं मिल पाई। इसके बाद इन्होंने चंडीगढ़ के एक नामी ड्रामा कॉलेज में दाखिला लिया। वहां इन्हें एक साल ही हुआ था कि चौथे प्रयास में इन्हें nsd में भी दाखिला मिल गया और चंडीगढ़ छोड़कर ये दिल्ली आ गए। nsd से अपना कोर्स पूरा करने के बाद yashpal sharma ने दो साल तक यहाँ की रेपेटरी में नौकरी भी की। फिर बाद में ये प्रोफेशनल थिएटर में एक्टिव हो गए। ये चाहते थे कि अपने राज्य Haryana में ये चिल्ड्रन थिएटर क्या करेंगे, लेकिन एक दिन जब इन्होंने एक अखबार में अपनी एक्टिंग की तारीफ वाला एक लेख देखा तो इनका इरादा बदलने लगा। इन्हें लगने लगा कि अगर ये चिल्ड्रन थिएटर में गए तो वहाँ ये एक्टिंग नहीं कर पाएंगे, जबकि लोग इनकी एक्टिंग की तारीफ करते हैं। कई दिन की कश्मकश के बाद आखिरकार इन्होंने फैसला किया कि अब ये फुल टाइम एक्टर बनेंगे और फिल्मों में नाम कमाएंगे और आखिरकार एक दिन ये मुंबई आ ही गए। यशपाल जब दिल्ली में ही थे तो ये दूरदर्शन पर आने वाले एक शो आदर्श में काम किया करते थे। उस शो से इन्हें लगभग पचास हजार रुपये की कमाई हुई थी। वो रुपए लेकर ही ये मुंबई आए थे।
मुंबई आने के बाद इन्होंने आहट और सीआईडी के इक्का दुक्का एपिसोड्स में काम किया था। ये वो दौर था जब ये शोज टीवी पर प्रसारित होना शुरू ही हुए थे। उन शोज में काम करने पर यशपाल की इतनी कमाई हो जाती थी कि ये मुंबई में अपने कमरे का किराया चुका सकें। मुंबई में ही पहली दफ़ा इन्होंने एक्टर और फोटोग्राफर सुरेंद्र राजन से अपना एक फ़ोटोशूट कराया। अगले छः महीनों तक अपने फ़ोटोज़ लेकर ये डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स के ऑफिसों के चक्कर काटते रहे। इन्हें रोल ऑफर तो हुए, लेकिन वो इस तरह के रोल होते थे जो इन्हें ज़रा भी पसंद नहीं थे। इत्तेफाक से यही वक्त भारतीय टीवी जगत पर डेली सोप्स की शुरुआत का भी दौर था। उन दिनों भारत में शांति, इतिहास और अपराजिता जैसे डेली सोप्स बेहद लोकप्रिय हो रहे थे। यशपाल वहां भी काम मांगने पहुंचे थे, लेकिन जब इन्होंने वहां का हाल देखा तो इन्हें एहसास हो गया कि ये किसी भी हाल में इस तरह के काम नहीं कर पाएंगे। इस तरह यशपाल को बिना कोई काम किए ढाई साल हो चुके थे और मुंबई जैसे शहर में ढाई साल तक बेरोजगार रहकर जिंदा रह पाना कितना चैलेंजिंग होता है, इसका अंदाज़ा शायद आप लगा सकते हैं। यशपाल का जीवन बेहद कठिनाइयों से गुजर रहा था। ये 20-30 रुपए हर रोज़ उधार लेकर अपना पेट भर रहे थे। नौबत ये आ गई थी कि ये अपने घर Hisar वापस लौटने का इरादा बनाने लगे थे। इत्तेफाक से तभी इनकी मुलाकात सुधीर मिश्रा से हुई। सुधीर मिश्रा ने इन्हें अपने एक डेली सोप में लीड भूमिका ऑफर की थी, साथ ही अच्छे खासे पैसे भी इन्हें ऑफर किए। लेकिन yashpal sharma अपनी धुन के कितने पक्के हैं, इसका अंदाज़ा आप ऐसे लगा सकते हैं कि इन्होंने सुधीर मिश्रा को उस रोल को निभाने के लिए मना कर दिया। इन्होंने कहा, फिलहाल मैं किसी डेली सोप में काम नहीं करना चाहता, मुझे आपके साथ फिल्म करनी है। उस दिन सुधीर मिश्रा यशपाल की शख्सियत से प्रभावित तो बहुत हुए, लेकिन वो यशपाल को कोई काम न दे सके। दूसरी तरफ यशपाल ने अब तक संघर्ष का एक नया तरीका निकाल लिया था। वो जब भी कहीं किसी डायरेक्टर या प्रोड्यूसर से मिलने जाते तो अपने पुराने नाटकों की स्पीच याद कर ले जाते, साथ ही अपने फोटोग्राफ्स भी साथ ले जाते। वहाँ पहुंचकर वो अपनी स्पीच सुनाते और फोटो के पीछे अपना पेजर नंबर लिख छोड़ आते। यशपाल का ये तरीका लोगों को पसंद तो आ रहा था, लेकिन काम उन्हें अब भी नहीं मिल पा रहा था। हालात ये हो गए थे कि यशपाल अपने इस संघर्ष से आजिज़ आ गए। उन्होंने लोगों से मिलना जुलना छोड़ दिया। वो Hisar वापस लौटने की तैयारी करने लगे थे। उनकी दाढ़ी भी खूब बढ़ गई थी। इत्तेफाक से इसी दौरान यशपाल के किसी दोस्त ने बताया कि गोविंद निहलानी एक फिल्म बना रहे हैं, उसके लिए ऑडिशन दे आओ।
गोविंद निहलानी राजकमल स्टूडियो में ऑडिशन ले रहे थे, लेकिन यशपाल के पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वो वहां पहुंच सकें। उन्होंने अपने रूम से स्टेशन तक का सफ़र पैदल पूरा किया। उसके बाद परेल तक इन्होंने लोकल ट्रेन में बिना टिकट यात्रा भी की। फिर वहां से ये पैदल राजकमल स्टूडियो तक पहुंचे। चूँकि उन दिनों मुंबई में मूसलाधार बारिश हो रही थी तो ये पूरा भीग चुके थे। गोविंद निहलानी को जब इन्होंने अपनी स्पीच सुनाई तो गोविंद इनसे काफ़ी इम्प्रेस हुए। उन्होंने अपनी फिल्म हजार चौरासी की माँ में इन्हें एक छोटा लेकिन प्रभावशाली रोल दे दिया। इस तरह yashpal sharma का फिल्मी करियर शुरू हो गया और उनके करियर की पहली फिल्म रही हजार चौरासी की माँ। पहली फिल्म में यशपाल ने इतना बढ़िया काम किया कि गोविंद निहलानी को ये बड़े पसंद आए। गोविंद निहलानी ने ही इन्हें श्याम बेनेगल से भी मिलवाया। श्याम बेनेगल ने भी इन्हें अपनी फिल्म समर में एक रोल दिया। उसी किरदार में एक दिन इन्हें आशुतोष गोवारिकर ने भी देखा था और फिर इन्हें Lagaan फिल्म में Lakha के रोल के लिए फाइनल कर दिया था। इस तरह कड़ी मशक्कत के बाद आखिरकार yashpal sharma की फिल्मी गाड़ी चल निकली। यशपाल ने अपने करियर में अब तक लगभग 100 फिल्मों में काम किया है। फिल्म गंगा जल में इनका निभाया सुंदर यादव का किरदार भला कौन भुला सकता है। वहीं हजारों ख्वाहिशें ऐसी में भी इनको बहुत दमदार रोल मिला था। साल 2011 में yashpal sharma देवानंद साहब की फिल्म चार्जशीट में भी नजर आए थे और यही फिल्म देवानंद साहब की आखिरी फिल्म भी थी। एक दौर में टीवी से तौबा करने वाले yashpal sharma ने साल 2010 में जी टीवी के शो मेरा नाम करेगी रोशन से अपना टेलीविज़न डेब्यू किया था। पॉपुलर सिटकॉम तारक मेहता का उल्टा चश्मा में भी ये एक कैमियो में नजर आए थे। वहीं साल 2014 में इन्होंने जी टीवी के शो Neeli Chatri Waale में लीड रोल भी प्ले किया था। yashpal sharma ने कुछ शॉर्ट्स फिल्मों में भी काम किया है। साथ ही साथ आज के दौर के एंटरटेनमेंट के बेहद पॉपुलर फॉर्मेट वेब सीरीज़ में भी इन्होंने काम किया है। लेकिन बीते कुछ सालों से इन्होंने खुद को फिल्मों से ज़रा दूर कर लिया है। इस बारे में यशपाल कहते हैं कि अब वो इस स्थिति में आ चुके हैं जहां वो अपनी मर्जी से फिल्मों का चुनाव कर सकें। इसीलिए अब वो इस तरह की फिल्में ही करना चाहते हैं जिनमें इनको मिलने वाला किरदार प्रभावशाली हो।
yashpal Sharma की निजी ज़िंदगी की बात करें तो इनके बचपन के बारे में तो हम आपको पहले ही काफ़ी कुछ बता चुके हैं। yashpal Sharma ने मुंबई में pratibha sharma से शादी की। इनकी पत्नी pratibha sharma भी इनकी ही तरह एक एक्ट्रेस हैं। प्रतिभा ना सिर्फ थिएटर Artist हैं बल्कि समय-समय पर फिल्मों में भी काम करती रहती हैं। साल 2020 में pratibha sharma ने अपने पति यशपाल संग फिल्म दास कैपिटल गुलामों की राजधानी में काम किया था। इसके अलावा प्रतिभा ने खुली खिड़की और नई अम्मी जैसी नोटेबल फिल्मों में भी काम किया है। प्रतिभा और यशपाल के दो बच्चे हैं, बेटा संयम और बेटी सौम्या। परिवार संग yashpal Sharma का जीवन बेहद सुखी और शानदार चल रहा है। Kissa TV ईश्वर से प्रार्थना करता है कि yashpal Sharma यूं ही हमेशा अपने परिवार संग सुखी और समृद्ध जीवन बिताते रहें। साथ ही एक्टिंग के जरिए भी वो एक से बढ़कर एक किरदार निभाकर अपने फैंस का मनोरंजन करते रहें। जय हिंद।
जब से तेजपुर ज्वाइन किया है तब से देख रहे तुम्हारा नौटंकी। हट! बहुत कानून झाड़ने लगे हो, कानून झाड़ने लगे हो, कानून झाड़ोगे मदर जात। मुलजिम सब तो आपका डिस्ट्रिक्ट का है ना सर। एक लाख का पैकेट भेज रहे हैं, सवेरे तक चारों चाहिए हमको।